दोस्तों नमस्कार मेरा नाम संजे मग्गू है और मौझूद है देश रोजाना के डिजिनल मीडिया मंच पर हर्याना में चुनाव की बेला है चुनाव का मौसम है चुनाव की बयार है आप कहीं चले जाएं हर्याना के अंदर किसी कौने में जाएं आपको केवल चुनाव की बात दिखाई देंगी आप सरकारी कार्यालियों में चले जाएं, कॉर्परेट आफिस में चले जाएं, पान की दुकान पर चले जाएं, गली के नुकड पर पहुंच जाएं, गाओं की चौपाल पर बैठ जाएं, चाहे की दुकान पर बैठ जाएं यानि कि आप कहीं भी यह अगर आपको चर्चा सुनाई देगी तो केवल चुनावी चर्चाएं सुनाई देंगी और इन चर्चाओं के बीच सबसे महत्वपूर्ण होता है कि किसको मिल रही है किसकी कट रही है, कौन जा रहा है, कौन आ रहा है, किसका क्या होगा ये तमाम सवाल होते हैं और तमाम बाते होती है अब अगर देखें तो हुक्के की गुरगुराट के साथ चौपाल पर प्रत्याशियों के नाम तै किये जाते हैं पार्टियों के आला कमान तो भले ही तै कर पाएं ना कर पाएं लेकिन हुके पर बैट करके कैंडिडेट्स के नाम तै हो जाते हैं हार जीत सब कुस तै हो जाती है अगर हम देखें तो सोशल मीडिया वेबसाइट्स हो चाहे वो अख़वार पे हो चाहे वो पोर्टल्स हो कई तो आपको ऐसे भी मिलेंगे कि 90 की जगा वो सो टिक्टें बाढ़ देंगे लेकिन हम भी आपको अनुमान लगा रहे हैं आपको बता रहे हैं मैंने आपको पिछले दिनों बताया था कि फरिदाबाद जिले में भारती जनता पार्टी के कैंडिडेट कौन और कॉंग्र के बारे में भी आपसे हमने बात की पलवल के बारे में भी आज मैं आपसे चर्चा में हूँ हर्याणा के एक और प्रमुख जिले रेवाडी को लेकर रेवाडी पीतल नगरी कहा जाता है इसको रेवाडी इसको अहिरवाल की राजधानी भी कहा जाता है रेवाडी प्राम लोगसभा चेतर का हिस्सा है और कोशली रहतक लोगसभार का इंदीनौ सीटों पर यांगी की रेवाडी बावल और कोशली इन तीनोर सीटों पर 2019 का विधानसभा चुनाभ हुआ था रेवाडी में यहां से कप्तान शाब के बेटे चुनाव जीते थे केप्टन अज्य यादव के बेटे चिरणजी वराव कॉंग्रेस के कंडिडेट थे एक मात्र सीट मिली कॉंग्रेस की ये रिवाडि जिले में और दो सीटें बाबल और दूसरी कोशली यहाँ पर चुनाव जीती थी भारती जंता पार्टी, 2014 में इन तीनों सीटों को ही भाजपाने जीता था, रेवाडी भी, कोसली भी और बावल भी, 2024 में क्या हो सकता है, और मैंने आपसे पिछले वीडियोज में जो जानकारी शेयर की, वो भारती जंता पार्टी और कॉंग्रेस के कैंडिडेट् आज मैं आपको बताने चलाओं कि रेवाडी जिले के अंदर क्या हो सकता है, यानि कि रेवाडी की जो तीन विधान सभा सीटे हैं, ऐसे कौन से त्रिदेव यहां से निकलेंगे, जो भाजपा को मजबूत करेंगे या कॉंग्रेस को मजबूती देंगे, क्या रेवाडी ज पार्टियों के बीच में कहीं बागी कैंडिडेट खड़े होंगे तो कितनी समस्या बनेंगे, यह बहुत सारी बातें और भी हैं, क्योंकि रेवाडी विधान सभा सीट जो कॉंग्रेस जीती चिरंजीव राव विधायक बने, राजनीतिक छेत्रों में चलचा चलती है कि क यहां से कॉंग्रेस का कैंडिडेट कौन हो सकता है और भारती जन्ता पारटी किसको अपना प्रत्याशी बना सकती है, सबसे पहले बात आप से रेवाडी विधान सभा की कर लें, रेवाडी विधान सभा में 1988-89 से ले करके, यानि कि जो उपचुना हुआ था उस समय पर, तब से ले करके और 2009 तक लगातार कैप्टन अजय आदव यहां से चुनाव जीतते रहे, कैप्टन अजय आदव कॉंग्रेस के कैंडिडेट के तौर पर यहां लगातार चुनाव जीते, और वो चुनाव जीत करके लगातार मंत्री बने, जब जब कॉंग्रेस की सरकार केप्टन आज़य щब क circumstance कैप्टं अज्य यादव बहां के मंत्री बने कि 204 का चुनाव कैप्ट अजय यादव फार गए थे चैंप यादव폰 12 wrion. डोतसुःउब उसके बाद में 2019 में उनको लोक सभा का टिकेट मिला वो उसको भी चुनाव को हा रे बाद में 2019 का जब विधान सभा चुनाव आया तो कैप्टन अजय यादव ने अपने बेटे चिरंजीव राव को चुनाव मैदान में उतारा पहला चुनाव था चिरंजीव राव का चिरंजीव राव के बड़ी पहचान एक और है कि वो लालू परसाद यादव जो आरजडी के मुखिया हैं बिहार के बड़े नेता हैं उनके दामाद हैं वो तेजस्वी और तेजप्रकाश के जीज़ाश्री हैं चिरंजीव राव 2019 में विधान सभा का चुनाव कॉंग्रेस की टिकेट पर जीत गए लेकिन मार्जन बहुत जादा नहीं था और उनसे जो चुनाव हारे वो हारने वाले थे सुनील मुसेपुर और यहां पर खेल बिगाडने वाले थे रंदीर सिंग कापडिवास 2014 के अपनी बेटी के लिए टिकट चाते थे आरती के लिए बेटी के लिए टिकट नहीं ले पाए थे यहां पर उनके कट्टर समर्थक थे सुनील मुसेपुर सुनील मुसेपुर को टिकट मिला था लेकिन सुनील मुसेपुर चुनाव नहीं जीत पाए थे और उसका खेल विग सभा से कॉंग्रेस उनको अपना केंडिडेट बनाएगी कि चिरंजीव राव और कैप्टन अजय आदव खुद कितने उसको लेकर के आश्वस्त हैं कि उन्होंने अपनी नावांकन भरने की तारीक भी तै कर दी है कि 9 सितंबर को नावांकन करेंगे और दूसरी बाद अगर कहूं मैं आपसे कि कितने विश्वस्त हैं उनको कितना अरुबान भरोसा है कि उनकी टिकेट पर कोई दिक्कत नहीं हो सकती कि नावांकन पत्र भरने की तारीक के साथ साथ ये भी कह दिया है कि कॉंग्रेस की सरकार बनेंगे और डेप्यूटी सीम बनेंगे डेप्यूटी चीफ मिनिस्टर उप मुख्य मंतरी चरंजीव राव बनेंगे तो कॉंग्रेस केंडिडेट के तौर पर चरंजीव राव का नाम तै है याँ पर अगर आपसे भारती जंता पार्टी की बात करो रेवाडी के लिए तो सुनील मुसेपुर अब की बार अपनी पत्नी मंजु यादव को चुनाव मैदान में लाना चाहते है उनकी धरम पत्नी है मंजु यादव राव साप का सहरा तो उनको है ही एक सहरा और मिल चुका है सुनील मुसेपुर ने 2019 का चुनाव लड़ने के बाद में खुद को भारती जंता पार्टी में काफी हद तक रचा बसा लिया सुनील मुसेपुर राष्ट्रिय स्वेम सेवक संग यानि की RSS से लेकर के और BJP केडर के जो नेता है उनकी बहुत नजदीकी संबंदों में शामिल हो गए इसलिए सुनील मुसेपुर की टिकेट पर कोई खत्रा नहीं और सुनील मुसेपुर ने क्योंकि नारी सशक्तिकरन नारी वंदन अधिनियम जो संसद में पास हो चुका है इस सब को देखते हुए महिला प्रत्याशी के तौर पर सुनील मुसेपुर की पत्नी मंजु यादव का नाम सबसे आगे है और आप मान करके चलें कि लगवग मंजु यादव का नाम अगर सब कुछ ठीक रहा तो उनका नाम तय है और अगर मंजु ना होई तो फिर सुनील मुसेपुर खोदोंगे हलाकि नाम यह और बहुत है रंधीर सिंग कापड़िवास जो 2019 का चुनाव निर्दलिये लड़े थे बगावत करके जिनको पार्टी से बाहर निकाल दिया गया था वो उनकी पार्टी में वापस एंट्री हो चुकी है यह और गया पर एक और कंडिएट है sudah आर्विंद यादाव उनका नाम भी चलता है लेकिन जो लगता है वो 予सा लगता है कि सुनील मुसेपुर्व या उनकी धरमपत्नी मंजू प्राथमिक्ता मंजू यादव की मंजू यादव यहां से बीजेपी की केंडिडेट और कॉंग्रेस के केंडिडेट चिरंजीव राव इनको अगर आप लोग करनें तो जब कॉंग्रेस के और बीजेपी कैंडिडेट्स की लिस्ट आएगी तो उस समय आप से हम बात करेंगे अगर अगली विधानसभा सीट की बात करें तो अगली है बावल बावल रिजर्व सीट है सी के लिए अनुसूची जाती के लिए बावल से जो विधायक बने 2014 में भी और 2019 में भी डॉक्टर बनवारी लाल यहां से विधायक हुए आजकल वजीर हैं 2014 की मनोर पार्ट वन की सरकार में भी मंत्री थे और पार्ट टू मनोर में मंत्री हुए और अब नायब सरकार में मंत्री हुए पार्ट वन की सरकार में यालिकी 14 से 19 तक वो उनका जो दर्जा था वो राज्य मंत्री का था और अब वो केविनेट मंत्री है डॉक्टर बनवारी लाल के नाम का जब जिक्र होता है तो वहाँ पर सीधे कहते हैं कि बनवारी लाल की टिकेट को कोई खत्रा नहीं है ना तो उन्हें खत्रा राव इंदर जी सिंग से क्योंकि राव इंदर जी सिंग के समर्थक हैं वो इसलिए राव साफ उनकी मतद करेंगे और ना उन्हें बीजैपी कैडर से कोई खत्रा इस लिहाज से मानें तो यहाँ पर यानि की बावल की विधानसभा सीट पर डॉक्टर बनवारी लाल का नाम तै है और अगर यहां कॉंग्रेस केंडियेट की बाद करें तो कॉंग्रेस केंडियेट की स्थिती 2014-2019 चुनावों में बड़ी खराव रही हालात अच्छे नहीं थे लेकिन इसके बावजूद भी इस चुनाव में यानि की अब जो 2024 के चुनाव के लिए क्योंकि लोगसभा चुनाव के बाद कॉंग्रेसियों के अंदर पहीं उत्साह का संचार हुआ है पांच सांसत जीतने के बाद हाला कि बावल में तो कॉंग्रेस के जो कैंडिडेट थे लोगसभा के राजबबर वो चुनाव हारे थे लेकिन इसके बावजूद मैं कह रहा हूँ कि कॉंग्रेसियों में उत्साह है और उस उत्साह की बदौलत आप मानें कि बहुत बड़ी संख्या में यहां पर आवेदन हुए एक कॉंग्रेस कैंडिडेट के लिए और इन में से नाम कौन सा फाइनल हो सकता है तो उन जिन के नाम फाइनल हो सकते है उनमें सबसे पहले नाम आता है दौक्टर मुनिलाल रंगा का दौक्टर एमल रंगा चौधरी ओम्प्रकाश चोटाला की सरकार में वजीर रहे हैं मंत्री रहे हैं मिल रंगा वाइस चांसलर हुआ करते थे यूनिवर्स्टी के उसके बाद अगर नाम ले तो यहां पर नीलम भगवारिया का नाम भी है शकुंतला भगवारिया के परिवार से है वो पिशने दिनों होने डर-टो दोर काफी कायोज़ं काफी कारेकरम कियी एक नाम यहां पर अफ़क्वारों की सुर्खियों में और लोगों की चरचाओं में मुकेश जूली का भी है मुकेश जूली जो है वो उनके परिवार के जो सदस्य है वो राजस्तान से आते हैं राजस्तान विधान सभा में शायद वो कॉंग्रिस विधायक दल के नेता हैं यहां पर दॉक्टर पवन कुमार का यह नाम बहुत सारे हैं यहां पर लेकिन जो प्रमुक नाम है जिस पर लगवग उमीद्य महर लग जाएगी पहले नंबर पर मुनिलाल रंगा दूसरे नंबर पर निलम भगवाडिया और यहां पर अगर माने तो लगवग लगवग कंफ कोष्ली विधान सभा की कोष्ली विधान सभाश शीट से फिलाल लक्ष्मन यादव यहां से विधायक हैं रावंद्र जीत के बहुत नजदीक्यों में शामिल हैं वो भी कोष्ली में 2014 में चुनाव जीते थे विक्रम ठेकेदार वह भी नजदीक थे राविंदर जी सिंग के वजीर बने थे 2014 पार्ट वन मनहोर सरकार में बाद में उनकी तनातनी हुई राविंदर जी सिंग से उनकी रुखसती हुई नाराजगी हुई रुसवाई हुई तो उनका टिकेट कट गया टिकेट मिला लक्षमन यादव को लक्षमन यादव चुनाव जीत गए अगर अब मैं आप से बात करूं कोसली का अगला बीजेपी कैंडिडेट कौन हलांकि ट्राई में लक्षमन यादव भी हैं ट्राई में यहां पर विक्रम ठेकेदार भी हैं लेकिन जिस नाम पर मन्थन हो रहा है जिस नाम पर फाइरल क्या जा सकता है वो है राव इंदर जी सिंग की शूटर बेटी आरती राव आरती राव को कोसली से विधान सभा का चुनाव रहा जा सकता है कोसली के अंदर अभी मन्यू भी आए थे अभी मन्यू यादव पूर मुख्यमंत्री मनोहरलाल के नजदीकियों में शामिल उनके जो कारे देखते थे राज नीतिक उनके पी ए कह सकते है उस्ड नाम भी चल चुनाव हार गए थे परिणाम अच्छा नहीं था और आप जो यहां पर नाम चल रहा है वो है जगदीश यादव कोसली पहले जाटुसाना सीट हुआ करती थी और जाटुसाना के विधायक थे जगदीश यादव जगदीश यादव ने लोगसभा चुनाव से पहले कॉंग चुनाव हारे थे लेकिन जगदीश यादव भी शामिल हुए दिपेंदर हुड़ा की मेहनत कहें आप जो भी उसे कहें 2024 का लोगसभा चुनाव यहां पर दो वोट से जीत गए थे दिपेंदर हुड़ा यानि की 75,000 वोटों की हार को कवर किया गया इस लिहाँ से यहां पर जो नंबर एक का नाम है वो जगदीश यादव का है तो कोशली विधान सभा के लिए अगर बीजेपी केंडिट की बात करेंगे तो आरती राव और कॉंग्रेस केंडिडेट की बात करेंगे तो जगदीश यादव पूर मंत्री हर्याना सरकार एक बार आपसे फिर दोहराता चलूँ रेवाडी विधान सभा के लिए रेवाडी जिले की रेवाडी विधान सभा कॉंग्रेस केंडिडेट चरंजीव राव भाजपा के केंडिडेट मंजु यादव सुनिल मुसेपुर की धरम पतनी बावल विधान सभा सीट से डॉक्टर बन्वारी लाल बीजेपी केंडिडेट और डॉक्टर मुनिलाल रंगा कॉंग्रेस केंडिडेट कोसली की बात करें तो आरती राव भाजपा की केंडिडेट बीजेपी प्रत्याशी राव साब की बेटी आरती राव और कॉंग्रेस के तोर पर जगदी शियादा हो आप हमारे इन तीनों नामों से दोनों जो पार्टियों के नाम हैं तीन-तीन कितना सहमत हैं कमेट्स बॉक्स में ज़रूर बताएं जुड़े रहने के लिए सब्सक्राइब करें देश रोजाना के यूट्यूब चैनल को और नई वीडियो की फेस्बुक या इंस्ट्रेग्राम पर देख रहे हैं तो पेज को लाइक और फॉलो ज़रूर करें और ज्यादा से ज्यादा शियर करें